जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज इस video पे मैं बात करूंगा bsf के बारे में। या दोस्तों bsf के फुल जॉब प्रोफाइल बताऊंगा, bsf में कैसा नौकरी मिलता है, कितना महीने का ट्रेनिंग होता है, कितना सैलरी मिलता है bsf को, क्या क्या ड्यूटी करना पड़ता है, क्या bsf में फैमिली परमिशन अलाउ है, पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। video को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा और प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं bsf के बारे में। bsf यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। जी हाँ दोस्तों, bsf आमतौर पर जो है पाकिस्तान बॉर्डर पर और बांग्लादेश बॉर्डर पर ही सिर्फ और सिर्फ ड्यूटी करता है। अभी bsf में नौकरी कैसे मिलेगा? bsf में यदि सिपाही रैंक में आना चाहते हो तो आपको जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का एग्ज़ाम देना पड़ता है, तो उसमें फॉर्म भराया जाता है, उसमें इंटरव्यू होता है, तो आप जो है सिपाही रैंक में आ सकते हो। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे ओपन रैली भी होता है bsf के थ्रू, वो डायरेक्ट भर्ती भी होता है ओपन रैली में, ठीक है। फॉलोअर स्टाफ है, आप वन स्टार टू स्टार यानी कि assistant sub inspector, sub inspector, head constable, इसमें भी आप भर्ती हो सकते हो डायरेक्ट, ठीक है। और आप एसएससी के एग्जाम दे के भी आप सब इंस्पेक्टर बन सकते हो। आप यदि ऑफिसर रैंक में आना चाहते हो, असिस्टेंट कमांडेंट, कमांडेंट के तौर पे, तो आपको जो है यूपीएससी एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। अभी बात करते हैं कितना महीने का ट्रेनिंग है bsf में। bsf का ट्रेनिंग टोटल एक साल का ट्रेनिंग होता है। हर छः महीना ट्रेनिंग के बाद जो है आपको छुट्टी भी मिलेगा, आपको फिर छः महीना कराया जाएगा। अभी बहुत सारे दोस्त मेरे को ये भी बोलता है, कमेंट करता है कि सर bsf में सैलरी मिलेगा कि नहीं ट्रेनिंग के दौरान। भाई ट्रेनिंग जिस दिन सैलरी जो है, जिस दिन आप ज्वाइन करेंगे उसी दिन से आपका सैलरी मिलना शुरू हो जाएगा। अगले महीने आपका सैलरी आपके अकाउंट में आ जाएगा। अभी ट्रेनिंग के दौरान कितना मिलेगा आपको, देखिए bsf का नौकरी जो हमारे crpf का नौकरी जो सिपाही रैंक का नौकरी है वो ग्रुप सी कैटेगरी में आता है और सेवेंथ पे कमीशन का लेवल थ्री में आता है, तो आपका बेसिक पे होगा इक्कीस हज़ार सात सौ। बाकी आपका अलाउंस कुछ हो गया, डीआरएनएस अलाउंस हो गया, H R A house rent allowance, ठीक है, और राशन मनी हो गया। कुल मिला के आपको ट्रेनिंग के दौरान इन हैंड अकाउंट में आपको आ जाएगा तीस से लेकर पैंतीस हज़ार तो कंफर्म आ जाएगा आपको। और ट्रेनिंग के तुरंत बाद यदि आपका पोस्टिंग कहीं दूसरे स्टेट में हो जाता है, जैसे कि असम, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, पंजाब, ठीक है, जम्मू कश्मीर, ऐसे अलग अलग स्टेट में हो जाता है आपका पोस्टिंग, तो उस हिसाब से आपका सैलरी भी बढ़ेगा। बहुत से ऐसे मेरे दोस्त कमेंट करता है कि भाई bsf में सैलरी बढ़ता है कि नहीं ट्रेनिंग के बाद, तो ऑब्वियसली बढ़ता है यार। देखो bsf के नौकरी, crpf के नौकरी, हर तरह की पैरामिलिट्री की नौकरी जो है वो region wise, state wise, district wise जो है सैलरी अलग अलग है, ठीक है। तो bsf का भी नौकरी में आपका यदि ड्यूटी बॉर्डर एरिया पे रहता है, किसी हार्ड एरिया पे रहता है, तो आपको सैलरी ज़्यादा मिलेगा, और आप यदि सिटी में रहते हो तो आपको सैलरी थोड़ा कम मिलता है इसमें, ठीक है। अभी बहुत सारे ऐसे दोस्त मेरे को बोलता है कि सर bsf का नौकरी की सिर्फ बॉर्डर पे ही करना पड़ता है क्या? भाई नहीं, नहीं बॉर्डर पे नहीं, bsf का नौकरी जो है, इसमें हर तीन चार साल बाद आपका पोस्टिंग हो जाता है, ट्रांसफ़र कहीं दूसरे जगह पर हो जाता है। अभी मान लीजिए आपका पोस्टिंग है बॉर्डर पे, अभी किसी स्टेट के बॉर्डर पे, मान लीजिए पंजाब के पाकिस्तान बॉर्डर पे आपका ड्यूटी है, तो अगले तीन या चार साल बाद आपका दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाएगा, मान लीजिए असम का कोई शहर में हो जाएगा, ठीक है। ये नहीं कि पूरा साठ साल तक आपको बॉर्डर पे ही करना पड़े, नहीं, आपको सिटी में भी करने का मौका मिलेगा, ठीक है। bsf के ऐसे बहुत सारे फ्रंटियर है, बटालियन है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे कैंप है, उसमें भी आपको पोस्टिंग मिल जाएगा आपको। ये नहीं कि पूरा साल भर साल जो है आपको बॉर्डर पे ही ड्यूटी करना पड़ता है, नहीं। इसमें आपको जो है रीजन वाइज आपका सैलरी भी बढ़ेगा। आपका यदि हार्ड एरिया पे रहता है तो उस समय आपका सैलरी और दस पंद्रह हज़ार बढ़ जाएगा यार। देखो सैलरी उस समय आपका यदि हार्ड एरिया पे रहता हो आपका इन हैंड पैंतालीस से पचास हज़ार आपके अकाउंट में आ जाएगा। आप यदि सॉफ्ट एरिया में रहते हो तो आपका चालीस हज़ार तो कन्फर्म ही कन्फर्म, ट्रेन, ट्रेनिंग के बाद वाला बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ट्रेनिंग के बाद आपका इन हैंड जो है पैंतालीस से लेके पचास हज़ार आपका सैलरी बन जाएगा, और ट्रेनिंग के दौरान तीस से लेके पैंतीस हज़ार आपका सैलरी कंफर्म है आपका, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं इसमें ड्यूटी करना क्या पड़ता है। देखिए bsf आमतौर पर पाकिस्तान बॉर्डर पे और बांग्लादेश बॉर्डर पे कर, करता है। इसमें और भी बहुत सारी ड्यूटी है, जैसे एनडीआरएफ के साथ भी वो ड्यूटी करता है। इसके बाद जो है इलेक्शन ड्यूटी भी करना पड़ता है। कोई आपदा हो गया, ठीक है, उसमें राहत कार्य और बचाव कार्य में bsf बहुत बढ़िया ड्यूटी करता है। bsf ऐसा नौकरी है, ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें आपको मौका मिलेगा ठोकने का। आप यदि बॉर्डर पे खड़े हो और यदि इलीगल कोई आतंकवादी घुस रहा है तो उस समय तो आपको ठोकने का मौका मिलेगा। बहुत सारे लड़कों को ऐसा सपना रहता है कि काश मैं भी एक दिन किसी आतंकवादी को ठोकूं, ठीक है। तो सपना आपका सच हो जाएगा bsf के नौकरी में। बहुत से ऐसे दोस्तों का सपना है भाई मेरे को कैसे भी करके जॉब मिल जाए bsf का, वर्दी पहनने को मौका मिल जाए, बस। तो ये अपॉर्चुनिटी है दोस्तों bsf में आने का और बॉर्डर पे खड़ा रहने का राइफल लेके, और यदि इलीगल कोई घुसपैठ करता है एक आतंकवादी तो ठोकने का भी मौका मिलेगा दोस्तों bsf का नौकरी में। हमारे पैरामिलिट्री में जो CRPF, CISF, BSF, ITBP, SSB, Assam rifle, इसमें से crpf और bsf का नौकरी बेस्ट है भाई, सब नौकरी बेस्ट है। बहुत से तो कोई कोई दोस्त बोलता है कि भाई मेरे को crpf में आना है, bsf में आना है। देखो हर साल जो वैकेंसी निकलता है bsf और crpf में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। हालांकि इस साल cisf में ज़्यादा वैकेंसी है, लेकिन bsf में और crpf में सबसे ज़्यादा वैकेंसी रहता है और इसमें बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है आप लोग bsf में आने का।
और सपना सच करने का मौका है इसमें। बहुत से लोग बोलते हैं भाई ये फौज अच्छा नहीं है, वो फौज अच्छा नहीं है, ठीक है। तो आप खुद देखिए, वो जो बंदा बोल रहा है वो खुद क्या कर रहा है, उसको नौकरी मिला है कि नहीं, ठीक है। जो बोलता है बोलता है, आप अपना सोचो ना, आपको तसल्ली मिल रहा है कि नहीं, आपका जो है प्राउड फील हो रहा है कि नहीं, आपका फैमिली के बारे में सोचो कि वो लोग प्राउड फील करता है कि नहीं। लोग क्या बोल रहे हैं वो मत सोचो कि भाई ये जॉब अच्छा नहीं है, वो जॉब अच्छा नहीं है, ठीक है, ये बॉर्डर पे खड़े रहना पड़ता है। अरे यार एक बार बॉर्डर पे खड़े रह के देखो, उसको बोलो जो बोल रहा है व्यक्ति, उसका फट जाएगा उसका, क्या बोलते हैं, ठीक है। तो आपका यदि सपना है bsf में आने का, बेस्ट है bsf का नौकरी, और इसमें अपॉर्चुनिटी है फाइट करने का। बहुत से ऐसे दोस्तों का सपना रहता है भाई ऐसे आतंकवादी के साथ मुठभेड़ करे, ठीक है, गोलीबारी करे, तो bsf में भी ऐसा अपॉर्चुनिटी है बॉर्डर पे खड़े रह के आतंकवादियों के साथ वो लोग ड्यूटी ऐसा करते हैं जम्मू कश्मीर में, पंजाब में, ठीक है, ऐसा होता है। bsf का नौकरी जो है इतना आसान नहीं है, हर एक फौज का नौकरी जो है इतना आसान नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो कोई भी पैरामिलिट्री का जो जॉब है वो इतना आसान नहीं होता है, तो बहुत हार्ड है और बढ़िया नौकरी है दोस्तों, बेस्ट नौकरी है bsf का, तो बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। तो लोग क्या बोलते हैं उसके बारे में मत सोचो। इसमें बात करते हैं टॉपिक में, अभी bsf में जो है फैमिली परमिशन है कि नहीं। देखो आप यदि बॉर्डर पे रहते हो तो उस समय तो फैमिली परमिशन नहीं मिलेगा, लेकिन आपका पोस्टिंग यदि सिटी में रहता है, ठीक है, तो आपको जो है फैमिली रखने का मौका मिलेगा। आपका पोस्टिंग यदि हेडक्वार्टर में रहेगा तो आपको अपना बीवी बच्चे को रखने का, पापा मम्मी को रखने का मौका मिलेगा। इसमें बड़े से बढ़िया स्कूलों में अपने पढ़ा सकते हो अपने बच्चे को, ठीक है। तो बहुत सारा मौका है bsf में भी, बहुत ऐसे मौका है। और बहुत से ऐसे दोस्त कमेंट करते हैं कि सर खम्बा मिलता है कि नहीं bsf में। भाई खम्बा मिलता है और एक खुद आपको खरीदना पड़ेगा कैंटीन प्राइस से, और कैंटीन फैसिलिटी भी मिलता है इसमें और bsf में, हमारे crpf में मिलता है और bsf में भी कैंटीन फैसिलिटी मिलता है और खम्बा भी मिलता है, वो भी आपको खुद के पैसे से खरीदना पड़ेगा, मार्केट रेट से बहुत ही कम प्राइस में मिलेगा आपको, ठीक है। तो इसमें फैमिली परमिशन मिलता है, सैलरी भी बढ़िया है और आपको मौका है जो है बॉर्डर पे खड़े होकर ड्यूटी करने का, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं bsf में प्रमोशन किया कैसे लिया जाता है। देखिए प्रमोशन आपका जो है सर्विस चार साल होना चाहिए। अभी ट्रेनिंग एक साल और चार चार साल सर्विस, टोटल पाँच साल के बाद जो है आप डिपार्टमेंटली एग्ज़ाम दे सकते हो आपका, ठीक है। तो आप जो है हवलदार के, ठीक है, हेड कांस्टेबल आरओ जो है होता है, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री स्टाफ होता है, इसमें आप एग्ज़ाम देके आप रैंक ले सकते हो।
आप ट्वेल्व पास होना चाहिए और पीसीएम होना चाहिए, तब आप आरओ में जा सकते हो, रेडियो ऑपरेटर में जा सकते हो। इसके अलावा आप सब इंस्पेक्टर पद में भी एग्ज़ाम दे के जा सकते हो। एनओसी आप आराम से ले एनओसी कैसे मिलेगा? एनओसी आपका जो रैंक है, आपका जो सैलरी है, बेसिक सैलरी, उससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी आपको जो है एनओसी मिलेगा। ये हर एक डिपार्टमेंट पे है ऐसा, ठीक है। आपका जो सैलरी अपर ग्रेड में जा सकते हो आप, ऐसे नहीं कि लोअर ग्रेड में। आप यदि लोअर ग्रेड में जाते हो तो आपको इस्तीफा देना पड़ेगा, रिजाइन देना पड़ेगा, तभी आप जो है वो नौकरी ले सकते हो आप रिजाइन दे के। और अपर ग्रेड में यदि जाते हो तो नौकरी में रहते हुए आप एनओसी लेके आराम से एग्ज़ाम दे के इज्जत से आप जा सकते हो, अपर रैंक में स्टार लगा सकते हो, रिबन लगा सकते हो, ठीक है, हेड कांस्टेबल जा सकते हो, ठीक है, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री जा सकते हो, आरओ जा सकते हो, ठीक है। और डिपार्टमेंटल ऐसे बहुत सारे एग्ज़ाम भी होते हैं, एसआई का, असिस्टेंट कमांडेंट का, तो उसमें भी आपका प्रमोशन हो जाएगा। आप यदि सोचते हो कि हाँ मैं टाइम वाइज बीएसएफ में प्रमोशन लूँ, तो बीएसएफ में प्रमोशन जो मामला है वो बहुत ही स्लो है। आपको 20 साल लग जाएगा हवलदार रैंक लेते लेते। हमारे crpf पे तो 15-16 साल के बाद ही लग जाता है। यदि आप टाइमिंग के हिसाब से आप प्रमोशन लेते हो तो आपको 20 साल लग जाएगा bsf में। इसके बाद 25 से 30 साल लग जाएगा एएसआई रैंक लेने में, ठीक है। तो bsf में रैंक जो है, प्रमोशन जो है वो बहुत ही स्लो है, वो बहुत ही स्लो है bsf में। लेकिन आप डिपार्टमेंटली एग्ज़ाम दे के आप आराम से जो है रैंक ले सकते हो, फीती लगा सकते हो, स्टार लगा सकते हो, ठीक है। तो अपॉर्चुनिटी है आपके, यदि अच्छे से अच्छे पढ़ाई है, आप यदि ग्रेजुएट हो, ट्वेल्व पास हो, आप आराम से डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देके आप उच्च पद में जा सकते हो। तो भाई देखो, bsf का नौकरी तो मेरे लिए बहुत ही बेस्ट है, मेरे नज़र में तो बहुत ही बेस्ट है। हमारे पैरामिलिट्री में crpf, इसके बाद नाम आता है bsf का, और ड्यूटी भी एकदम बढ़िया है और सैलरी भी बढ़िया है। और आपको इतना बड़ा मौका मिल रहा है कि वर्दी पहन के राइफल लेके खड़े हो बॉर्डर पे, कितना शान का बात है। तो अपॉर्चुनिटी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों bsf के नौकरी में, ठीक है। तो आपको यदि सपना आता है खुले आंखों में तो वो सपना ऑब्वियसली सच होगा। आप यदि मेहनत करते हो तो ऑब्वियसली सच होगा। bsf का नौकरी में आके आप बॉर्डर पे राइफल लेके खड़े हो सकते हो। बहुत से ऐसे भारत में बहुत से ऐसे परिवार है जिनको दो वक्त का रोटी नहीं मिलता है, उनके लिए तो ये नौकरी जो है हमारे फौज का नौकरी बहुत ही बेस्ट है यार। देखो टेंथ टेंथ पास का नौकरी, ठीक है, सैलरी कितना मिल रहा है, चालीस से पचास हज़ार देगा कोई दुकान या फिर कोई कंपनी टेंथ का, टेंथ पास में। तो जिनके घर में दो वक्त का रोटी नसीब नहीं होता है उनके लिए ये जॉब जो है बहुत ही बेस्ट है। जिनके पास बहुत सारा दौलत है, पैसा है, भाई उनको तो मैं हाथ जोड़ता हूँ, उनके लिए नहीं है। लेकिन आपको यदि पेट के लिए आना है, वर्दी के लिए आना है तो bsf का नौकरी, हमारे पैरामिलिट्री का नौकरी बेस्ट है दोस्तों। आप लोग अप्लाई कीजिए, मेहनत कीजिए, ऑब्वियसली मेहनत का फल जो है रंग लाएगा दोस्तों। आप एक दिन ज़रूर सिलेक्ट होंगे और एक दिन वर्दी पहन के, राइफल लेके, सीना तान के आप खड़े रहोगे पाकिस्तान बॉर्डर पे, और उस समय आप प्राउड से आप बोल पाओगे कि हाँ, आज मैं एक देश का सिपाही हूँ। और आपके ऊपर आपका फैमिली, आपका गांव वाला, ठीक है, आपके रिलेटिव जो है प्राउड फील करेगा कि हाँ मेरा भाई जो है, हाँ मेरा बेटा जो है बॉर्डर पे कर रहा है, वो फौज का नौकरी कर रहा है। बहुत से ऐसे दोस्त, बहुत से लोग बोलते हैं कि अरे ये फौज का नौकरी अच्छा नहीं है यार, मत जाना इसमें, ठीक है, सैलरी अच्छा नहीं मिलता है, कहाँ कहाँ बॉर्डर पे खड़ा रहना पड़ता है। भाई वो बंदा क्या कर रहा है वो देखो ना एक बार। आप किसी दूसरे के बातों में ना आओ, आप अपना देखो, ठीक है, आपका मन का सोचो। आपको यदि सपना है फौज में आने का, वेलकम है दोस्तों, आप आइए, मेहनत कीजिए फौज में आने का, तो ऑब्वियसली नौकरी मिलेगा और आपका वर्दी पहनने को मौका मिलेगा। प्राउड फील होगा आपका फैमिली का भी और आपका खुद का भी। आप खुद के ऊपर सोचो, आपका सपना के बारे में सोचो, आपका सपना क्या है, कैसे सच करना है इसको, ठीक है। तो bsf का नौकरी बढ़िया है, बढ़िया से आप मेहनत करो। एसएससी का जो फॉर्म फिलअप चल रहा है इसमें फॉर्म फिलअप करो, पढ़ाई से पढ़ाई करो, बेहतर से बेहतर पढ़ाई करो, ठीक है। वैकेंसी कोटा बहुत है bsf का, बहुत है, ठीक है, पूरे भारत में। तो बहुत बड़ा मौका है, आप लोग bsf में आइए, ठीक है, नौकरी लीजिए, बहुत से ऐसे फैसिलिटी मिलेगा दोस्तों, ठीक है। आपको सैलरी मिलेगा, कैंटीन फैसिलिटी मिलेगा, आपको फैमिली परमिशन मिलेगा, हर साल छुट्टी मिलेगा। अभी छुट्टी देखिए, छुट्टी कितना दिन का होता है, लगभग 75 से 80 दिन तक छुट्टी है इनका, ठीक है। हमारे crpf जैसा ही है छुट्टी। तो आपको छुट्टी आप जब भी प्लान करेंगे उस हिसाब से आप छुट्टी चले जाना है, ठीक है। जब भी मन करता है कि हाँ मैं घर पे जाऊँगा तो ठीक है, 20 दिन, 10 दिन, एक महीना छुट्टी चले जाइएगा आप, ठीक है। तो बहुत बड़ा मौका है दोस्तों। और crpf और bsf जो है बेस्ट नौकरी है। बहुत से ऐसे पैरामिलिट्री जो नौकरी है सब भी बेस्ट है, लेकिन मेरे नज़र में crpf, bsf बेस्ट है। itbp, Assam rifle, ssb, ठीक है, cisf, वो भी बहुत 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 ही बढ़िया नौकरी है। उसका भी जॉब प्रोफाइल मैं बताऊंगा अगले video पे। crpf, bsf में बता दिया, अगले video पे भी मैं बताऊंगा cisf के बारे में, जॉब प्रोफाइल के बारे में, क्या क्या फैसिलिटी है, क्या है, पूरा बताऊंगा cisf के बारे में। तो video के यदि अच्छा लगता है तो video को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले video पे, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।